दोस्तों, आज हम लेकर आए हैं आपके लिए ऐसा gajar ka halwa जिसके लिए ना तो आपको गाजर घिसने की ज़रूरत है, ना दूध की ज़रूरत है, ना मावे की ज़रूरत है। एक बार बनाओ, महीने भर खाओ, एकदम स्वादिष्ट परफेक्ट gajar ka halwa. चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हमने यहाँ साढ़े सात सौ ग्राम गाजर लिए हैं, इनको अच्छे से धो के छील लिया है। अब इन गाजरों को हम रफली काटेंगे। हमने यहाँ देसी गाजर लिए हैं। देसी गाजर मीठी भी होती हैं, लाल भी होती हैं और इनका टेस्ट भी बहुत अच्छा होता है। आप किसी भी तरह की गाजर ले सकते हैं और किसी भी शेप में आप काट सकते हैं। तो हमने यहाँ गाजरों को रफली काट के तैयार कर लिया है। इन गाजरों को हमने एक बड़े बोल में डाल लिया है। जो भी थोड़े बड़े पीसेज हैं उनको थोड़ा छोटा कर लेते हैं। अब इनको हम ब्लेंडर जार में डाल के पीस लेंगे। तो ब्लेंडर जार में हमने One Cup पानी डाल के पीस लिया है। अब इस चलनी की सहायता से इसका जूस अलग कर देंगे। तो इस तरह से आपको चलाते हुए जूस अलग करना है। गाजर का जूस हमने दो बैच में निकाला है, तो दूसरा बैच भी हमने डाल दिया है। स्पैचुला की सहायता से इस तरह दबाते हुए आपको जूस अलग करना है। तो जूस पूरी तरह अलग हो चुका है। चलनी में बचे हुए भाग को आप आटे में डाल के पराठे भी बना सकते हैं। तो इसको मैं साइड में रख देती हूँ। और ये जूस हमने इतना निकाला है क्योंकि One Cup इसमें पानी था, बाकी का जूस है। तो इसको हम मेजर कर लेते हैं। तो ये कप हमने मेजर करने के लिए लिया है। ये मुझे लग रहा है दो से ढाई कप बैठ जाएगा। तो ये One Cup हमने ले लिया है। दूसरा, दूसरा भी फुल भर गया है। और ये तीसरा लेंगे। ये तीन कप जूस है, जो तीसरा बहुत ही कम खाली है, तो ये तीन कप मान लेते हैं हम। तो इसको भी हम इसमें ऐड कर देते हैं। तीन कप गाजर के जूस में अब हम मिला रहे हैं One Cup कॉर्नफ्लोर। कॉर्नफ्लोर की जगह आप अरारोट भी ले सकते हैं। तो One Cup कॉर्नफ्लोर हमने ऐड कर दिया है। अब विस्कर की मदद से इसको अच्छे से चला लेंगे, जिससे इसमें गुठली ना पड़े और कॉर्नफ्लोर तले में ना बैठे, इसलिए आपको थोड़ी देर चलाते रहना है। और ये देखिए हमने अच्छी तरह से कॉर्नफ्लोर को मिक्स कर दिया है। अब इसको हम साइड में रख देते हैं। और एक हमने लिया थाली, थाली में हम थोड़ा सा घी डाल के इसको अच्छे से घी से ग्रीस कर देंगे, जिससे हम इसमें हलवा रखें तो नीचे वो चिपके नहीं और अच्छे से वो निकल जाए।
तो ये हमने घी से अच्छे से ग्रीस कर दिया थाली को। अब हमने गैस पे कढ़ाई रख दी है, तो आपको मोटे तले का ही कोई बर्तन लेना है। अब हम कढ़ाई में डाल रहे हैं दो कप चीनी। चीनी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग भी डाल सकते हैं, लेकिन इसमें ज़्यादा चीनी लगती है, इसलिए मैंने दो कप चीनी डाली है, लगभग 400 ग्राम, और दो ही कप मैंने इसमें पानी ऐड किया है। अब इसको चीनी मेल्ट होने तक चलाते रहना है। गैस का फ्लेम आपको मीडियम लो रखना है। चीनी अब पूरी तरह से मेल्ट होने वाली है, थोड़ी सी तले में रह गई है और आप देख सकते हैं अब चीनी पूरी तरह से मेल्ट हो चुकी है। आपको इसकी चाशनी नहीं बनानी है, सिर्फ पूरी तरह से चीनी मेल्ट होने का इंतज़ार करना है। तो ये मेल्ट हो चुकी है। तो अब इसमें मैं जो हमने कॉर्नफ्लोर का घोल तैयार किया था उसको डालेंगे। घोल को डालने से पहले आपको इसको अच्छी तरह मिक्स कर लेना है, जिससे ये तले में ना बैठे। तो मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब एक हाथ से चलाते हुए दूसरे हाथ से आपको थोड़ा थोड़ा करके ये घोल डालना है, एकदम से आपको नहीं डालना। तो इस तरह से आपको डालते रहना है और चलाते रहना है। पूरा घोल आपको इसी तरह डालना है, जल्दबाजी नहीं करनी है। अगर हम एक साथ ही इसको डाल देंगे तो ये हलवा अच्छे से नहीं बनेगा। तो धीरे धीरे करके हमने सारा घोल कढ़ाई में डाल दिया है। अब मीडियम फ्लेम पे आपको इसी तरह से चलाते रहना है, चलाना आपको बंद नहीं करना है। जैसे जैसे आप चलाते रहेंगे टाइम के साथ ये गाढ़ा होता जाएगा। तो चार से पाँच मिनट चलाने के बाद आप देख सकते हो नीचे ये बनने लगा है। तो इसी तरह आपको चलाते रहना है। हलवे को चलाते हुए मैं आपको एक बात और याद दिला देना चाहती हूँ, अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। तो ये देखिए दो तीन मिनट चलाने के बाद अब ये गाढ़ा होता जा रहा है। अब इस टाइम पे आपको गैस का फ्लेम लो कर देना है और इसे चलाते रहना है। जैसे जैसे ये पकता जाएगा इसका कलर थोड़ा डार्क और चमकीला हो जाएगा। तो इस तरह से आपको चलाना है। दो से तीन मिनट इसे चलाते हुए हो चुके हैं, तो आप इसका कलर देख सकते हैं। अब मैं इसमें डाल रही हूँ दो से तीन बूंदें नींबू के रस की। आप इसकी जगह साइट्रिक एसिड भी डाल सकते हैं, जिससे चीनी का क्रिस्टलीकरण ना हो। और अब मैं डाल रही हूँ इसमें एक चम्मच देसी घी। सर्दियों के दिनों में देसी घी जम जाता है, लेकिन हम गर्म में डाल रहे हैं तो ये पिघल जाएगा। तो इसे चलाते रहें। घी डालने से इसमें टेस्ट तो आता ही है, साथ ही बहुत अच्छी शाइन आती है। तो इसी तरह घी डाल के आपको अभी और पकाना है।
हलवे का कलर आप देख सकते हैं, हमने इसमें अभी कोई कलर नहीं मिलाया है। गाजर एकदम लाल और देसी थी, लेकिन थोड़ा सा मैं कलर इसमें डाल रही हूँ। ये optional है, आप चाहें तो ना डालें। वैसे भी बहुत अच्छा कलर आया है, लेकिन थोड़ा सा मैंने डाल दिया है, इससे और भी कलर चटकीला बनेगा। तो ये कलर डाल के हमने अच्छे से मिक्स कर दिया है। तो इसमें मैं डाल रही हूँ एक चम्मच और देसी घी। ऐसा नहीं है कि आप देसी घी नहीं डालना चाहते तो हलवा नहीं बना सकते, आप बिना देसी घी के भी हलवा बना सकते हैं केवल एक चम्मच में। तो देसी घी डालने के बाद इसे फिर से और चलाना है और देखिए कितनी बढ़िया शाइन आई है इसमें। घी अच्छे से मेल्ट हो चुका है। एक चम्मच हम फिर से घी डाल रहे हैं और इसको भी अच्छे से चला लेंगे। इस तरह से हम चार चम्मच घी डालेंगे और इसे अच्छे से पका लेंगे। जैसे जैसे घी डालते जा रहे हैं आप इस हलवे का कलर और शाइन देख सकते हैं। इस स्टेज पर आके आप कोई भी ड्राई फ्रूट डालना चाहते हो वो डाल सकते हैं, चाहे पिस्ता हो, बादाम हो, काजू हो। तो ये चौथा चम्मच हम घी और डाल रहे हैं और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और चलाते रहेंगे। हलवे को चलाते हुए मुझे 10 से 12 मिनट हो चुके हैं, जिसमें हमने चार बार इसमें घी भी डाला है। अभी आपको और भी चलाना है। आप इसका टेक्सचर कंसिस्टेंसी देख सकते हैं। अब ये थोड़ा और गाढ़ा होगा, कढ़ाई छोड़ने लगेगा और इसका थोड़ा सा अमाउंट लेके हम आपको एक गोली भी बना के दिखाएंगे। अगर ये गोली हाथों से नहीं चिपकी तो समझ लो ये तैयार है। तो इसे दो से तीन मिनट और चला लेते हैं, जिससे ये और भी अच्छा बन के तैयार हो। देखो स्पैचुला से ये अपने आप गिर रहा है और स्पैचुला साफ़ हो रहा है, इसका मतलब है ये बनकर तैयार है। अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देते हैं। इधर हमने थाली में जो घी लगा के रखा था उसमें हम खरबूजे के बीज डाल देते हैं। आप चाहो तो इसमें कोई भी ड्राई फ्रूट डाल सकते हो और सारा हलवा हम इसमें ट्रांसफ़र कर देंगे। इस तरह से हमने सारा हलवा थाली में ट्रांसफ़र कर दिया है और स्पैचुला की मदद से इसे अच्छे से फैला देंगे। ये हमने अच्छे से फैला दिया है। थोड़ा हम टैप टैप कर लेंगे। आधे घंटे के बाद ये हलवा पूरी तरह बनकर तैयार हो जाएगा। तो आधे घंटे के रेस्ट के लिए हम इसे छोड़ देते हैं। अब आधा घंटा हो चुका है, आप देख सकते हैं ये पूरी तरह जमकर तैयार है। अब हम चाकू की मदद से साइड से इसे अलग कर देंगे, जिससे निकालने में कोई दिक्कत ना हो। तो एक बड़ी थाली हमने ली है और उसे उल्टा करके हलवे को उसमें निकाल लिया है। और अब चाकू की मदद से हम जैसे पीसेज आप काटना चाहें वैसे पीसेज में काट सकते हैं। तो हमने चौकोर पीसेज में से काट लिया। कितनी आसानी से ये कट रहा है और इसका कलर आप देख सकते हैं, नारंगी कलर आया है, बहुत ही प्यारा लग रहा है। खाने में तो ये बहुत ही लाजवाब होगा। तो आपको एक पीस में दिखाई देती हूँ। ये देखिए कितना बढ़िया ये बना है, एकदम स्पंजी और कांच की तरह ये चमक रहा है। देखो कितना सॉफ्ट और ये खाने में तो बहुत ही मज़ेदार होने वाला है। तो इन सर्दियों में ये गाजर का हलवा आप ज़रूर ट्राई करें और अपने रिलेटिव्स को आप ये गिफ्ट में भी दे सकते हैं। आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ कमेंट में बताएं। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में।